Global NCAP ने तीन गाड़ियों के क्रैश टेस्ट को पब्लिक कर दिया है और ये तीनों गाड़ियाँ अपनी अपनी फील्ड में काफ़ी पॉपुलर हैं और जो टेस्ट रिजल्ट्स हैं वो भी काफ़ी शॉकिंग हैं। तीनों गाड़ियों ने जमकर निराश किया है भाई। सबसे पहली गाड़ी है महिंद्रा की Bolero Neo. इस गाड़ी ने काफ़ी बेकार परफॉर्म किया है। एडल्ट ऑक्यूपेंट्स और चाइल्ड ऑक्यूपेंट्स दोनों के लिए one out of five stars score किए हैं मात्र। आप देख सकते हैं कि एडल्ट ऑक्यूपेंट्स के लिए 20.26 आउट ऑफ 34 स्कोर किया है और चाइल्ड ऑक्यूपेंट्स के लिए 12.71 out of 49। Body shell integrity इसकी अनस्टेबल पाई गई है, मतलब कि फर्दर लोडिंग ये नहीं झेल पाती गाड़ी। और रही बात फीचर्स की, तो जिस मॉडल का क्रैश टेस्ट किया गया है उसमें सेफ्टी फीचर्स के नाम पर ABS, dual airbags, EBD, seat belt pretensioner, seat belt reminder for driver and co driver और आइसोफिक्स चाइल्ड सीट एंकर जैसे सेफ्टी फीचर्स दिए गए थे। मतलब यार ये बात बिल्कुल भी पचेबल नहीं है, कोई सुनेगा तो मानेगा और नहीं कि महिंद्रा की कोई गाड़ी one out of five star score कर रही है, मारुति के बराबर स्कोर कर रही है। ये हालत है महिंद्रा की। बाकी गाड़ियों में ऐसी कौन सी शानदार बिल्ड क्वालिटी आप लोगों ने यूज़ करी थी जो Bolero Neo में यूज़ करना भूल गए यार। जब से मिनिमम सेफ्टी फीचर्स मैंडेटरी किए गए हैं, ABS, dual airbag, CBD, seat belt reminder वगैरह वगैरह, तब से लेकर अब तक महिंद्रा की किसी भी गाड़ी ने इतना बेकार परफॉर्म नहीं किया है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपको बताऊं तो X U V three double O, Scorpio N, X U V seven double O, इन तीनों गाड़ियों ने five out of five stars score कर रखे हैं। महिंद्रा थार और मराठो जैसी गाड़ियों ने इतने ही सेफ्टी फीचर्स के साथ में four out of five stars score कर रखे हैं। इतनी मेहनत से महिंद्रा ने अपनी इतनी स्ट्रॉन्ग इमेज बनाई थी बिल्ड क्वालिटी और सेफ्टी को लेकर, Bolero Neo ने एक बार में धोखे रख दी भाई। इस क्रैश टेस्ट के थोड़ी डिटेल में चलते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये ड्राइवर है जो हाथ में स्टीयरिंग पकड़ा बैठा है और बगल में को ड्राइवर बैठा हुआ है। नीचे यहाँ पर आप बॉक्स देख सकते हो, ग्रीन गुड है, येलो एडुकेट प्रोटेक्शन है, मार्जिनल प्रोटेक्शन है ये ऑरेंज, और ये ब्राउन कलर है वीक प्रोटेक्शन और रेड है पुअर प्रोटेक्शन। तो यहाँ ड्राइवर के पैरों में पुअर प्रोटेक्शन मिल रहा है, बाकी पैरों पर मार्जिनल है। चेस्ट में तो भाई वीक प्रोटेक्शन मिल रहा है और उसके हेड पर भी मार्जिनल प्रोटेक्शन है, कहीं पर भी गुड का निशान नहीं है, सिर्फ नेक पर उसकी गुड प्रोटेक्शन है, मतलब ड्राइवर की गर्दन गर्दन बच जाएगी, बाकी पूरा शरीर गया। ये हालत है ड्राइवर की। जो को ड्राइवर है उसकी कंडीशन तो फिर भी काफ़ी ठीक है कि एडुकेट और गुड प्रोटेक्शन दिया गया है, थाइस पर अभी भी हालांकि मार्जिनल प्रोटेक्शन ही दिया गया है। तो ये हालत है जिस वजह से Bolero Neo को वन स्टार मिले हैं। अगर आप लोगों को नहीं पता तो मैं बता दूं कि 2022 से Global NCAP ने इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी कंट्रोल प्रोग्राम जो फीचर होता है उसे मैंडेटरी कर दिया है। मतलब कि अगर आपकी गाड़ी में ये फीचर है तो ये एक पॉइंट आपको देते हैं, इनकेस अगर ये फीचर नहीं है तो वही एक पॉइंट ये काट भी लेते हैं। और बाकी फिर आपकी गाड़ी में क्या-क्या फीचर्स मिल रहे हैं, वो किस तरह से परफॉर्म कर रहे हैं, इन सारी चीज़ों को नाप तोल करके ये स्टार्स और पॉइंट्स दिए जाते हैं। Bolero Neo की हम बात करें तो आप देख सकते हो कि इसको वन स्टार मिलने के पीछे सबसे बड़ा कारण है, एक तो ड्राइवर को प्रोटेक्शन काफ़ी दो कौड़ी का मिल रहा है, दूसरा इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी प्रोग्राम इसमें मिलता ही नहीं है किसी भी वेरिएंट में।
तीसरा कि सीट बेल्ट रिमाइंडर जो इस गाड़ी में दिए गए हैं वो Global NCAP के रिक्वायरमेंट्स को फुलफिल नहीं करते हैं, जिस वजह से इस गाड़ी को वन स्टार दिया गया है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और दूसरी गाड़ी के बारे में बात करते हैं। तो किया कैरेंस का वापस से क्रैश टेस्ट किया गया है। पिछली बार इसका 2022 में क्रैश टेस्ट किया गया था, तब इसने छः एयरबैग्स के साथ में थ्री स्टार प्रोटेक्शन दिया था एडल्ट ऑक्यूपेंट और चाइल्ड ऑक्यूपेंट्स दोनों को ही। ये पुराने जो रूल्स एंड रेगुलेशन थे उसके हिसाब से कैरेंस ने थ्री स्टार्स स्कोर किए थे। अब दोबारा से कैरेंस का क्रैश टेस्ट किया गया है, वो भी एक बार नहीं, एक साथ दो बार क्रैश टेस्ट किया है। पहला क्रैश टेस्ट उस कैरेंस का हुआ है जिसका प्रोडक्शन मई 2023 से दिसंबर 2023 के बीच में हुआ था। तो अगर आपने इस दौरान या इस दौरान बनी हुई कोई गाड़ी मतलब कि कैरेंस खरीदी है तो ये क्रैश टेस्ट आपकी वाली कैरेंस के ऊपर अप्लाई होता है। और इस क्रैश टेस्ट में तो कैरेंस ने भाई बहुत ही गंदा परफॉर्म करा है। जीरो स्टार्स मिले हैं इसको एडल्ट ऑक्यूपेंट्स के लिए और चाइल्ड ऑक्यूपेंट्स के लिए four out of five stars मिले हैं। आप डिफरेंस देख सकते हो। और बात सिर्फ जीरो स्टार्स की नहीं है, अगर मैं अंदर जाके पॉइंट्स देखूँ ना तो आप देख सकते हो कि जीरो पॉइंट्स स्कोर किए हैं out of thirty four. Child occupants के लिए 40.92 पॉइंट्स स्कोर किए हैं आउट ऑफ 49, लेकिन एडल्ट में भाई जीरो पॉइंट्स हैं, दो तीन चार छः आठ कुछ भी नहीं। इस गाड़ी की बॉडी शेल इंटीग्रिटी अनस्टेबल पाई गई है, मतलब कि फर्दर लोडिंग ये शेल नहीं झेल पाती। सेफ्टी फीचर्स की बात करूं तो, तो जिस मॉडल का क्रैश टेस्ट हुआ है उसमें सेफ्टी फीचर्स के नाम पर ABS, EBD के अलावा सिक्स एयरबैग्स थे, इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी कंट्रोल भी मिल रहा था, सीट बेल्ट रिमाइंडर और सीट बेल्ट प्रीटेंशनर जैसे फीचर्स भी दिए गए थे सीट्स पे। उसके बाद भी जीरो स्टार मिले हैं। और ये तो वो फीचर्स हैं जो Global NCAP गिना रहा है। इसके ब्रोशर में आप जाकर देखोगे तो फीचर्स इसमें और भी मिल जाते हैं जो Global NCAP नहीं गिनाता है। मतलब Global NCAP को जो ज़रूरत है, उनके जो टर्म्स हैं वो फुलफिल होने चाहिए। एक्स्ट्रा अगर आपकी गाड़ी में कुछ है तो ये लोग नहीं गिन-, गिनते हैं उसको या बताते नहीं हैं अपनी डिटेल्स में। जैसे कि ब्रोशर में अगर माने तो इन फीचर्स के अलावा कैरेंस में आपको vehicle stability management, brake assist control, hill assist control, down hill brake control और, अ, all wheel disc brakes, front and rear parking sensor जैसे सेफ्टी फीचर्स भी मिल जाते हैं। लेकिन इतना सब होने के बाद भी ये जीरो स्टार स्कोर कर रही है। इसकी डिटेल में जाकर आप देखोगे तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि ड्राइवर जो है उसकी तो हालत ख़राब हो रखी है। चेस्ट पर और थाई पर मार्जिनल प्रोटेक्शन है, हेड पर गुड प्रोटेक्शन है, नेक पर तो पुअर प्रोटेक्शन है, मतलब कि नेक कितनी कमज़ोर होती है वो नेक तो चली जानी है इस ड्राइवर की भाई। इसके अलावा पैरों पर वीक प्रोटेक्शन है और टीबिया पर एडिक्वेट प्रोटेक्शन मिल रहा है। ड्राइवर मतलब बहुत मुश्किल है कि बचेगा। जो को ड्राइवर है उस पर फिर भी ठीक ठाक इंतजाम है, कम से कम, अ, चेस्ट पर और नेक पर और हेड पर गुड प्रोटेक्शन मिल रहा है और एक जो टीबिया वाला एक जो पैर है, इसका मतलब जो राइट पैर है, उस पर भी गुड प्रोटेक्शन दिया गया है। Side movable deformable barrier test में इसने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है, फुल बॉडी गुड प्रोटेक्शन दे रही है। लेकिन इतना सब होने के बाद भी जीरो स्टार्स क्यों दिए जा रहे हैं? और डिटेल में जाकर मैंने देखा कि भाई इसको जीरो स्टार क्यों मिला है, इतना बुरा भी परफॉर्म नहीं किया, सेफ्टी फीचर्स भी हैं, सब कुछ है। तो जो कमेंट्स दिए गए हैं Global NCAP के द्वारा वो भी मैंने पढ़े, यहाँ पर भी इसने सब कुछ बोला है, जो मैंने आपको बोला वो सब कुछ लिखा हुआ है सामने ही। उसके बाद भी उन्होंने एंड में आके बस इतना बोल दिया, all this explains zero star and adult occupant protection. Seat belt reminder है, फर्स्ट और सेकंड रो में आप देख सकते हो लिखा हुआ है, लेकिन सिर्फ फ्रंट रो वाले जो सीट बेल्ट रिमाइंडर हैं वो रिक्वायरमेंट्स फुलफिल करते हैं, ठीक है। तो ये यहाँ से एक आध पॉइंट इनने काट लिया होगा। इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी प्रोग्राम इसमें दिया गया है और वो Global NCAP के रिक्वायरमेंट्स को फुलफिल भी करता है, लेकिन इसके में कोई भी पॉइंट ऐड नहीं किया गया। बाकी जितना भी गुड प्रोटेक्शन ये दे रही है उसका भी कोई पॉइंट इन्होंने ऐड नहीं किया है, सीधे जीरो स्टार है और पॉइंट्स भी zero out of forty nine sorry thirty four दिए गए हैं। तो ये तो रही पहले क्रैश टेस्ट की कहानी। ये कहानी भले ही हमारे सामने आज आई हो, लेकिन Global NCAP वालों ने किया वालों को बहुत पहले बता दी थी, क्योंकि ये क्रैश टेस्ट हमारे सामने आज आया है लेकिन वो बहुत पहले गया था। तो किया वालों ने कैरेंस के अंदर कुछ चेंजेस किए और दिसंबर 2023 के बाद में जितनी भी कैरेंस बनी है उनका दोबारा से क्रैश टेस्ट किया गया और उसमें उसने काफ़ी बेहतर परफॉर्म करा है पहले के कंपैरिजन में। एडल्ट ऑक्यूपेंट्स के लिए three out of five stars और चाइल्ड ऑक्यूपेंट्स के लिए five out of five stars score किए हैं। एडल्ट ऑक्यूपेंट्स में 22.07 आउट ऑफ 34 पॉइंट्स हैं, जो कि जीरो पॉइंट्स से पहले, और चाइल्ड ऑक्यूपेंट्स के लिए 41 आउट ऑफ 49 है। लेकिन बॉडी शेल इंटीग्रिटी अभी भी इस गाड़ी की अनस्टेबल ही है। और रही बात सेफ्टी फीचर्स की, तो इस कैरेंस में भी वही सारे सेफ्टी फीचर्स मिल रहे हैं जो पुरानी वाली कैरेंस में मिल रहे थे जब उसने जीरो स्टार स्कोर किए थे। तो सेफ्टी फीचर्स भी वही हैं, बॉडी शेल इंटीग्रिटी में भी कोई चेंज नहीं है, वो भी अभी के अभी अनस्टेबल ही है। तो ऐसा क्या कर दिया किया वालों ने जो कैरेंस जो कि जीरो स्टार स्कोर कर रखी थी अचानक से दिसंबर के बाद में थ्री स्टार स्कोर करने लगी। असल में जब Global NCAP वालों ने किया वालों को बताया कि आपकी गाड़ी की ये हालत है कि जो ड्राइवर है उसके बचने के चांसेस है ही नहीं, उसकी जो नेक है उसको पूरा प्रोटेक्शन मिल रहा है, नेक जैसा सेंसिटिव एरिया है वहाँ पर सीरियस इंजरी होने के काफ़ी सारे चांसेस हैं एक्सीडेंट में, तो फिर किया वालों ने कुछ चेंजेस किए, कुछ चेंजेस नहीं एक चेंज किया, वो किया हेड रिस्ट्रेंट सिस्टम जो होता है उसमें चेंजेस किए ताकि नेक जो है उसको सपोर्ट मिले और उसमें इंजरी ना हो। उसके बाद में कैरेंस ने इतना स्कोर कर पाया है थ्री आउट ऑफ फाइव स्टार्स का। और ये चेंजेस यहाँ पर आप डिटेल में आप देख सकते हो कि पहले ड्राइवर की नेक को पुअर प्रोटेक्शन मिल रहा था, जहां अब वीक मिलने लगा है। ड्राइवर चेस्ट को पहले मार्जिनल प्रोटेक्शन मिल रहा था, अब एडिक्वेट मिलने लगा है, जिस वजह से कैरेंस को थ्री स्टार्स दिए गए हैं पहले जीरो स्टार के बदले। और तीसरी गाड़ी है होंडा की अमेज, जिसने एडल्ट ऑक्यूपेंट्स के लिए two out of five stars और चाइल्ड ऑक्यूपेंट्स के लिए तो भाई जीरो स्टार्स स्कोर किए हैं आउट ऑफ फाइव। पिछली बार जब इस गाड़ी का क्रैश टेस्ट किया गया था तब इसने four out of five star score किए थे अफ्रीकन मार्केट के लिए।
अब जो क्रैश टेस्ट हुआ है वो भी अभी इंडियन और अफ्रीकन मार्केट दोनों के लिए हुआ है, लेकिन इसमें इसने अच्छा परफॉर्म नहीं किया है, बहुत बेकार परफॉर्म किया है। बच्चे तो मतलब ज़ीरो स्टार्स हैं यार बच्चों के पास, एडल्ट के पास तो फिर भी दो परसेंट चांस है बचने के, मतलब जो भी अब क्या ही कहूँ मैं। इस गाड़ी की बॉडी शेल इंटीग्रिटी स्टेबल पाई गई है, मतलब कि फर्दर लोडिंग से ये गाड़ी और झेल सकती थी। और रही बात सेफ्टी फीचर्स की, तो जिस मॉडल का क्रैश टेस्ट किया गया है उसमें सेफ्टी के नाम पर A B S, dual airbags, E B D, seat belt pretensioner और सीट बेल्ट रिमाइंडर, साथ ही में आइसोफिक्स चाइल्ड सीट एंकर जैसे सेफ्टी फीचर्स दिए गए थे। जिन लोगों को नहीं पता तो उनको बता दूं कि भाई मेरे पास यही गाड़ी है, मैं इसी को चलाता हूं। और जब इसने फोर स्टार्स स्कोर किए थे तब मेरे को लगा था चलो ठीक है, कम से कम ऐसी गाड़ी तो है कि अपन बच निकलेंगे कोई दुर्घटना घटी तो। लेकिन आज तो सुबह से मैंने खाना नहीं खाया, निवाला नहीं तर गले से, टू स्टार दिए यार। मैं ये रिपोर्ट चार्ट मारा, दस बार पढ़ ली मैंने, मुझे लगा शायद मिसप्रिंट हो गई होगी, कोई गड़बड़ हो गई होगी, गलती से लग गया होगा, ऐसा Global NCAP नहीं कर सकती मेरे साथ। लेकिन असल में वाकई में टू स्टार दिए हैं। मुझे तो टेंशन हो गई यार, मतलब एकदम दक हो रहा है मेरे को, मतलब क्या बोलूँ मैं यार। अब मुझे नहीं पता, मैं अब चलूँगा स्कूटी से, काला होऊंगा जो भी होऊंगा, स्कूटी से चलूँगा, हेलमेट लगाऊंगा, वो ज़्यादा सेफ है। जब वन स्टार टू स्टार के चक्कर में नहीं पड़ना है, खड़ी रहेगी अब अमेज। लेकिन जब मैं इस गाड़ी की डिटेल्ड रिपोर्ट पढ़ रहा था तब मुझे एक बात पची नहीं, वो बात मैं आप लोगों को बताता हूँ कि भैया आप देख सकते हो एडल्ट ऑक्यूपेंट्स में इस गाड़ी ने 27.85 पॉइंट्स स्कोर किए हैं आउट ऑफ 34, जिस वजह से इसको टू स्टार्स दिए गए हैं, ठीक है। लेकिन दूसरी तरफ किया कैरेंस ने 22.07 स्कोर किया है आउट ऑफ 34, मतलब कि 5 पॉइंट्स कम स्कोर किए हैं, उसके बावजूद भी कैरेंस को तीन स्टार दिए हैं। ऐसा क्यों, ऐसा भेदभाव क्यों? मतलब आप समझ रहे हो ना, पाँच पॉइंट से ज़्यादा स्कोर करने के बाद भी अमेज को दो स्टार दिए गए हैं और पाँच पॉइंट कम स्कोर करने के बाद भी कैरेंस को थ्री स्टार मिल जा रहे हैं। ये कंसेप्ट क्या है? इस गाड़ी की तो बॉडी शेल इंटीग्रिटी भी स्टेबल है। डिटेल रिपोर्ट में आप देख सकते हो कि भाई ड्राइवर का जो हेड है, नेक है, टीबिया है, पैर है, सब में आपको गुड प्रोटेक्शन मिल रहा है। चेस्ट में एडिक्वेट प्रोटेक्शन है और थाई पे मार्जिनल है, मतलब वीक और पुअर का तो नामो निशानी नहीं है। उसके बाद भी इसको टू स्टार मिल रहे हैं। इसी डिफरेंस को, इसी कंफ्यूजन को क्लियर करने के लिए मैंने है ना ये Global NCAP के टर्म्स एंड रेगुलेशन प्रोटोकॉल्स वगैरह निकाले, उनको पढ़ने की कोशिश की, क्योंकि काफ़ी लंबे दिए गए हैं, ग्रंथ दिया गया है पूरा का पूरा, हर चीज़ को एक्सप्लेन कर रखा है बहुत बारीकी से। तो जितना पढ़ सकता था उतना पढ़ा, क्योंकि ये वीडियो भी जल्दी से जल्दी आप लोगों को डालना था। लेकिन कहीं भी मुझे ऐसा कोई पॉइंट नहीं मिला, हालांकि बहुत रिसर्च मैंने अभी तक नहीं की है, कोई ऐसा पॉइंट नहीं मिला जो इस डिफरेंस को जस्टिफाई कर सके कि पॉइंट्स ज़्यादा स्कोर करने के बाद भी स्टार्स क्यों कम दिए जा रहे हैं और कम पॉइंट्स स्कोर करने के बाद भी ज़्यादा स्टार क्यों दिए जा रहे हैं। Global NCAP वालों के जब मैंने कमेंट्स पढ़े डिटेल में जाके, तो यहाँ पर इन्होंने दो कमियाँ बताई हैं होंडा अमेज में। सबसे पहली कमी तो है ये कि इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी कंट्रोल जो है वो इस गाड़ी में नहीं आता, तो यहाँ से एक पॉइंट कट गया, ठीक है।
दूसरी कमी इन्होंने जो बताई है वो ये बताई है कि भाई जो सीट बेल्ट रिमाइंडर है ना, वो इस गाड़ी में सिर्फ ड्राइवर के लिए दिया गया है, को ड्राइवर के लिए भी नहीं दिया गया है, जबकि आज के टाइम पर सभी सीट्स के लिए दिया जाता है। तो इन दो पॉइंट्स की वजह से, इन दो कमियों की वजह से इस गाड़ी को टू स्टार्स मिले हैं। अगर ये कमियां नहीं होती तो शायद थ्री स्टार या उससे बेहतर ये स्कोर कर लेती, ऐसा अपन बोल सकते हैं। लेकिन जो है, जो स्कोर किया है असल में वो हमारे सामने है two out of five stars. अब यहाँ से फिर से एक कन्फ्यूज़न पैदा होता है कि मैं तो 2020 वाला मॉडल चला रहा हूँ और ये 2024 वाले मॉडल का क्रैश टेस्ट किए हैं। मेरे पुरानी अमेज में भी को ड्राइवर सीट पर सीट बेल्ट रिमाइंडर दिया गया है, तो भाई इनने कौन सा मॉडल उठाया क्रैश टेस्ट करने के लिए जिसमें को ड्राइवर सीट पर सीट बेल्ट रिमाइंडर नहीं था। मैंने क्रॉस चेक करने के लिए होंडा अमेज का ब्रोशर खोला, मैंने सोचा शायद हो सकता है होंडा ने ये हरकत कर दी हो। इसका जब ब्रोशर मैंने खोल के देखा तो भाई इस समय जो अमेज मार्केट में अवेलेबल है उसकी पांचों सीट्स पर सीट बेल्ट रिमाइंडर मिल रहा है। तो इनको पता नहीं कौन सा मॉडल इन्होंने लिया है या कंपनी ने दिया है जिसमें सीट बेल्ट रिमाइंडर सिर्फ ड्राइवर सीट के लिए दिया गया है। अब नेक्स्ट जनरेशन अमेज जो है वो जल्दी ही आने वाली है और उसमें इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी कंट्रोल तो होगा ही होगा और ये सीट बेल्ट रिमाइंडर वाली जो समस्या है शायद ये भी सॉल्व हो जाए। तो उसके बाद हो सकता है कि अमेज की जो क्रैश टेस्ट रेटिंग है वो अगर दोबारा से की जाती है तो पहले से इम्प्रूव होके आ सकती है। लेकिन जब तक ये अगली वाली क्रैश टेस्ट रेटिंग नहीं आती, मैं अपनी अमेज में नहीं बैठने वाला। मुझे कंफर्मेशन चाहिए कि कम से कम तो तीन स्टार नहीं तो चार स्टार तो चाहिए ही चाहिए, तभी बैठूंगा गाड़ी में। तो भाई ये कहानी है। पॉइंट्स को लेकर मुझे अभी भी कंफ्यूजन है कि ऐसा क्यों हुआ अमेज और कैरेंस के मामले में जो मैंने अभी आपको बताया था। इसके ऊपर मैं और रिसर्च करूंगा और जैसे ही मुझे कुछ एक्सप्लेनेशन मिलती है तो संडे वाले वीडियो में मैं आप लोगों को बता दूंगा कि एग्जैक्टली ये रीज़न था जिस वजह से ये डिफरेंसेस आए हैं, या फिर हो सकता है मिसप्रिंट हो गया हो, क्या पता। अब ये जो भी हुआ है एक्स वाई जेड वो सब पढ़ के पूरा डेप्थ में जाके पता पड़ पाएगा कि ये क्या रीज़न है। तो बस यही थी तीन गाड़ियाँ जिनका क्रैश टेस्ट हुआ है और तीनों ने ही निराश किया है। बाकी इस वीडियो में तो बस इतना ही। अगर आपको ये पसंद आया हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलना। आपका दिन शुभ रहे। धन्यवाद।